अब हम आगे देखते हैं अगले प्रश्नावली को। तो अगला प्रश्नावली जो है एक दशमलव छः, एक दशमलव छः का जो पहला प्रश्न है वो है निम्नलिखित संख्याओं के घनमूल ज्ञात कीजिए। तो हमें क्या ज्ञात करना है? घनमूल ज्ञात करना है। तो इसमें कुछ प्रश्न दिए हुए हैं, उन प्रश्नों में से कुछ प्रश्नों को लेकर सॉल्व करते हैं और सीखते हैं कि घनमूल कैसे बनाया जाता है। तो पहला जो प्रश्न है वो है 125। 125 का हमें क्या निकालना है? घनमूल। तो घनमूल कैसे निकालेंगे? तो गुणनखंड विधि या इसको हम कहते हैं लघुत्तम विधि, ठीक है। ज़्यादातर लघुत्तम समापवर्तक निकालने के लिए हल करते हैं तो लघुत्तम विधि के नाम से ज़्यादातर जानते हैं इसे। तो आप इसे लघुत्तम विधि कह सकते हैं या फिर गुणनखंड विधि कह सकते हो, ठीक है। 125 शुरू करते हैं सबसे छोटे संख्या से। तो यहाँ पे सबसे छोटा संख्या क्या है? दो है। तो दो सिर्फ सम संख्याओं को विभाजित कर सकता है, विषम संख्या को नहीं। तो कैसे पहचानोगे? देखो पीछे में क्या है? विषम संख्या है, तो हमें पीछे से देखना होता है। तो पीछे विषम संख्या मतलब विषम संख्या को भी दो क्या कर, ए, सम सम संख्या अगर है तो वो सिर्फ सम संख्या को ही दो काट सकता है, लेकिन विषम संख्या को नहीं काट सकता। तो ये क्या है? पांच विषम संख्या है। तो हमें क्या करना है? इसे विषम संख्या से हल करेंगे। जैसे कि एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ये क्या है? विषम संख्या है। तो इन्हीं विषम संख्याओं से इस 125 को हल करेंगे। तो यहाँ पे और एक चीज एक चीज और ध्यान देना कि पीछे में अगर पाँच है तो वो सिर्फ जिसके जिसमें पाँच हो उसी से वो क्या हो सकता है? भाग जा सकता है। तो भाग देख के देखते हैं पाँच से, क्योंकि पीछे में पाँच है तो पाँच ही से जाएगा। तो पाँच दूनी दस, दो बार गया, कितना बचा? दो और पाँच, कितना हो गया? पच्चीस। फिर फिर दो पंचे सॉरी पाँच पंचे पच्चीस, तो ये पच्चीस पंचे बार गया। फिर पाँच से फिर कर दो, फिर पाँच पंचे फिर पच्चीस हो गया, फिर पाँच एक कम आ गया। अब अब क्या करेंगे? लघुत्तम सॉरी घनमूल, घनमूल निकालना है। तो घनमूल कैसे होता है? कुछ ऐसे होता है और यहाँ पे तीन रहता है। इसका मतलब है कि हमें तीन संख्याओं को लेकर इससे वर्गमूल के अंदर से बाहर निकालना है। कैसे? अब वर्गमूल नहीं, इसे अब हम घनमूल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कितना है, एक, पाँच, दो और तीन, तीन बार पाँच है, पाँच गुणित पाँच गुणित पाँच हो गया। तो घनमूल में देखो तीन संख्या होता है, वर्गमूल में दो संख्या, लेकिन घनमूल में तीन संख्या। तो हमें क्या करना है, यहाँ से एक, दो, तीन, तीनों संख्याओं को लेकर, तीन संख्या का मतलब जो तीन संख्या है इनमें से सिर्फ एक ही बार ये संख्या निकल सकता है। और वर्गमूल में क्या होता था, वर्गमूल में दो संख्याओं में से एक एक बाहर निकलता था, लेकिन घनमूल में तीन संख्याओं से एक बाहर निकलेगा। तो तीन संख्या हो गया, तीन संख्याओं से एक पांच बाहर आ गया। तो क्या प्राप्त हुआ हमें, तो ये हो गया पाँच जो है वो एक सौ पच्चीस का क्या है, घनमूल है। एक सौ पच्चीस का घनमूल कितना निकला, पाँच। तो ये आपका क्या है, आंसर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं, उसके बाद आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब इस, आ, इस प्रश्न के दूसरा प्रश्न को देख लेते हैं। तो दूसरा प्रश्न है तीन सौ तिरालीस। तीन सौ तिरालीस का भी घनमूल निकालेंगे तो सेम जैसे हमने पहले निकाला था वैसे ही हम लोग इसमें भी निकालेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या है, पीछे में पीछे में जो संख्या है वो विषम संख्या है, तो क्या हो सकता है, विषम संख्या से ही जा सकता है। तो देखते हैं विषम संख्या कितना है, एक तीन पाँच सात नौ, यही है। तो विषम संख्या देखो तीन से करके देखते हैं, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, एक तीन, तो तीन चौक बारह, लेकिन एक शेष बचा, तीन से नहीं जाएगा, पाँच से तो जा ही नहीं सकता, क्योंकि पाँच क्या है, पाँच सिर्फ पाँच में अगर इकाई में पाँच हो तभी वो जा सकता है, या जीरो हो तभी पाँच से जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, सात, सात से जा सकता है क्या, तो सात से करके देखते हैं, सात चौदह, सात एक सात चौक अट्ठाईस, फिर कितना बचा छः तीन, हाँ जा सकता है सात से, तो सात से करते हैं तो सात चौक अट्ठाईस, बचा कितना छः और तीन, तो सात निया कितना होता है तिरसठ, तो ये हो गया। फिर सात से सात तीन सत्ती उनचास, फिर सात से गया, फिर सात एकम, तो ये हो गया तीन सौ तिरालीस का घनमूल सात गुणी सात गुणी सात, यही है। ठीक है, अब इससे कितने निकालेंगे, देखो तीन के जोड़ा बना लेते हैं, घनमूल का मतलब तीन का जोड़ा, तो तीन के जोड़े से क्या निकलेगा, एक साथ बाहर हो जाएगा, तो ये हो गया चार सौ तिरालीस का घनमूल बराबर कितना हो गया सात, और ये आपका आंसर। ठीक है, समझ में आया। और एक और प्रश्न देख लेते हैं, उसके बाद आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तीसरा प्रश्न ले लेते हैं। ठीक है, एक हज़ार तीन सौ इकतीस को देखते हैं, तो एक हज़ार तीन सौ इकतीस को सेम वैसे ही हल करना है जैसे हमने पहले हल किया। ठीक है, देखो इसको, इसके इकाई अंक में क्या है, एक है, तो किससे ज़्यादा एक तीन पाँच सात, मतलब इकाई में है तो मतलब विषम संख्याओं वाले अंक से ही ये जा सकता है। तो हल करके देखते हैं, तो देखो चार से जा, ए, पाँच से जा सकता है क्या, तीन से तो नहीं जा रहा है, चार से, ए, पाँच से नहीं, सात से भी नहीं, उसके बाद नौ से नहीं, ग्यारह से, हाँ ग्यारह से जा सकता है। आपको ये लगातार आगे बढ़ते जाना है, जैसे नहीं जाएगा तो फिर ग्यारह से करके देखेंगे, ग्यारह से नहीं जाएगा तो फिर तेरह से करके देखेंगे, तेरह से भी नहीं जाएगा तो पंद्रह से, तो पंद्रह से जाएगा नहीं क्योंकि पीछे में पाँच होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि पंद्रह क्या है, पंद्रह के इकाई अंक पाँच है तो उसका भी इकाई अंक पाँच होना चाहिए, तभी वो जा सकता था। फिर सत्रह से करके देखेंगे, फिर उन्नीस से, तो अगर जैसे जैसे वो नहीं जाता है तो हमें क्या करना पड़ता है, संख्याओं को बढ़ाना पड़ता है। तो उसी तरह से क्या हो गया, जब वो उन अंकों से नहीं गया तो ग्यारह से देखो, ग्यारह से जा रहा है तो मुझे ग्यारह से करना पड़ा, तो ग्यारह एकम ग्यारह, दो बचा और तीन तेईस हो गया, तो ग्यारह दूनी बाईस, फिर एक बचा और फिर एक ये है, तो ग्यारह एकम ग्यारह। फिर ग्यारह से करके देखो तो ग्यारह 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 में एक सौ इक्कीस और फिर ग्यारह करो ग्यारह एकम ग्यारह, फिर एक तीन एक, इसका घनमूल निकालते हैं तो ये हो गया ग्यारह गुणित ग्यारह गुणित ग्यारह, तीन घात, फिर तीन एक, फिर घनमूल, फिर यहाँ पे देखो तीन का जोड़ा बना लो तो कितना हो गया, यहाँ पे यही बता रहा है कि तीन का जोड़ा बताना बनाना, तो तीन के जोड़े में से एक ग्यारह बाहर निकल गया तो कितना आ गया, इसका घनमूल कितना है ग्यारह, तो ये आपका आंसर। ठीक है, इसी तरह से इस प्रश्नावली के सभी प्रश्नों को बना लेना। तो ये अध्याय भी खत्म हो गया।